नमस्कार, सबसे बड़ा सवाल देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ पल्लवी सिंह। योगी आदित्यनाथ ने 10 की 10 सीटों को जीतने का दावा किया है तो राजनीति में बवाल मच गया। Uttar Pradesh में उपचुनाव होने वाले हैं। एक तरफ सीएम योगी हैं तो वहीं दूसरी तरफ अखिलेश और राहुल की जोड़ी। लेकिन खबर आ रही है कि कांग्रेस और सपा में सीटों को लेकर सहमति नहीं हो पा रही है। उधर मायावती ने भी ऐलान कर दिया है कि वो सभी 10 सीटों पर उम्मीदवार उतारेंगी। ऐसे में सबसे बड़ा सवाल ये है कि मायावती से किसका नुकसान होगा। दूसरा सवाल ये है कि क्या योगी आदित्यनाथ बीजेपी को जिता पाएंगे। इसी पर चर्चा करने के लिए हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं capital TV के editor in chief doctor Manish Kumar. Sir, आपका स्वागत है।
धन्यवाद।
तो सर, सवाल ये है कि मायावती के आने से सबसे बड़ा नुकसान किसको हो सकता है?
देखिए, मायावती तो वैसे उपचुनाव कभी नहीं लड़ती थी, कभी लड़ा ही नहीं। जब भी उपचुनाव होता है मायावती कहती कि हम उम्मीदवार नहीं देंगे। तो पहली चीज ये कि इस बार ऐसी क्या स्थिति बन गई कि मायावती ने कहा है कि 10 सीटों के ऊपर हम अपने उम्मीदवार खड़े करेंगे।
जी।
अब इसको समझने के लिए दो तीन चीजें जानना जरूरी है कि 10 सीट है तो ये उपचुनाव क्यों हो रहे हैं। उपचुनाव इसलिए हो रहे हैं कि 10 की 10 सीटें खाली हो गई। इन 10 सीटों में समाजवादी पार्टी के पास 5 सीटें हैं, Bharatiya Janata Party के पास 3 सीटें हैं, एक निषाद पार्टी के पास है और एक जयंत चौधरी की आरएलडी के पास है। ठीक, अब अभी लोकसभा के चुनाव हुए, अखिलेश भारी संख्या में जीते और यह दावा किया जा रहा है कि भाई देखिए ये तो यूपी में तो पासा पलट गया, अब 2027 में चुनाव होने वाले हैं तो ये सेमीफाइनल माना जा रहा है। हालांकि कोई सेमीफाइनल होता नहीं है इस तरह से, लेकिन इस चुनाव से यह साबित होगा कि कांग्रेस पार्टी और अखिलेश यादव जो सीटें जीते वो फ्लुक में जीते या वाकई यूपी की जनता बीजेपी से अब निजात पाना चाहती है।
जी।
सीधा सीधा सवाल है। योगी आदित्यनाथ ने कहा कि 10 की 10 सीटें जीतेंगे, 30 मंत्रियों को उतार दिया, किसी किसी कंस्टिट्यूंसी में 4-4 मंत्री, किसी में 2, किसी में 3, 30 मंत्रियों की टीम बना करके उन्होंने वहां पे उतार दिया है। लेकिन जब योगी आदित्यनाथ ये कह रहे हैं कि मैं जितवाऊंगा 10 की 10 सीटें, तो कहने का मतलब क्या हुआ?
हम्म।
कि ये जो योगी आदित्यनाथ के ऊपर कुछ लोग जो आरोप लगा रहे थे, भारतीय जनता पार्टी नहीं, दिल्ली में बीजेपी के लीडर्स नहीं, प्रधानमंत्री मोदी, अमित शाह, नड्डा नहीं, क्योंकि जो लोकसभा चुनाव हुआ उसके कमांडर इन चीफ जो है वो योगी आदित्यनाथ नहीं थे। फैसला दिल्ली में होता था जिसको वो लागू करते थे, इसलिए उनके ऊपर कोई जिम्मेदारी या उनसे कोई सवाल नहीं कर सका कि यूपी में सीटें कम क्यों आई। अब ये जो उपचुनाव हो रहे हैं उसमें प्रधानमंत्री मोदी ने कह दिया भाई आपका राज्य है, आप जानो, हमारी क्या जरूरत है, हमसे क्या अपेक्षाएं वो बता दो। मतलब all in all Yogi Adityanath है। तो अगर जीतेंगे तो योगी आदित्यनाथ की जीत, हारेंगे तो योगी आदित्यनाथ की हार। मतलब रिस्पॉन्सिबिलिटी जो है अब उनको ही लेना पड़ेगा। अब वो तो तैयारी कर रहे हैं, तो जब मैच होता है तो एक ही टीम तो नहीं खेलती, दोनों टीम खेलती, तभी हार जीत होता है। अब यहां तीन तीन टीम कूद गई, अखिलेश यादव और राहुल गांधी। अब दिक्कत क्या है कि इस गठबंधन में अभी से ही जब आप साइकिल वगैरह चलाते हैं, ढंग से ऑयल नहीं होता है तो वो आवाज करने लगता है। तो आवाज आ रही है इस गाड़ी में। क्यों आ रही है? क्योंकि कांग्रेस पार्टी राहुल गांधी को लगता है कि Uttar Pradesh में जो हम जीते हैं वो राहुल गांधी की वजह से जीते हैं। दूसरी चीज, और ये कांग्रेस पार्टी चाह रही है कि जो जीत हुई है इसको हम भुनाएं और यूपी में वापस हम ताकतवर बने, इसलिए डिमांड कर दिया कि 10 सीटें हैं, 5 सीट हमें दे दो। 5 सीट जहां आप जीते थे और 5 सीट जहां आप हारे थे उसमें बंटवारा कर लेते हैं, 5-5 सीटों के ऊपर आपस में हम लोग लड़ते हैं। अब अखिलेश यादव की दिक्कत क्या है? अखिलेश यादव को लगता है कि जितवाया मैं, मेरी स्ट्रेटजी, मेरे वोटर, मेरे कार्यकर्ता और क्रेडिट राहुल गांधी को। तो एक समस्या ये है। दूसरी समस्या ये है कि लोकसभा के चुनाव के बाद से कांग्रेस पार्टी ने जिस तरीके से सदन के अंदर सदन के बाहर जो रणनीति बनाई है, उससे ये लग रहा है कि राहुल गांधी सिर्फ कांग्रेस के ही लीडर नहीं है, समस्त विपक्ष के लीडर है। ये अब अखिलेश यादव को खटक रहा है, यस, ममता बनर्जी को भी ये चुभने लगा है।
चुभने लगा है।
कई सारे लीडर्स हैं जिनको लगता है कि भाई राहुल गांधी को इस तरीके से प्रोजेक्ट किया जा रहा है कि भाई हो गए आप कांग्रेस पार्टी के लीडर, वो हमारे लीडर थोड़ी हैं आप। तो क्या हुआ, अखिलेश यादव ने कहा कि हम ज्यादा से ज्यादा आपको 2 सीट दे सकते हैं।
और दो सी, ऐसी सीटें ऑफर की गई हैं कि जहां कांग्रेस पार्टी का हारना बिल्कुल तय है। तो अब ये तो मामला बनेगा नहीं, कांग्रेस पार्टी को ये दबाव सहना पड़ेगा, निगोशिएशन होगा। जब आप दो कह रहे हो, आप पांच मांग रहे हो, तो जाकर के वो मामला गिरेगा तीन के ऊपर।
बिल्कुल।
निगोशिएशन ऐसे होता है ना कि जब आप सामान खरीदने जाते हैं, दुकानदार कोई दाम बता दिया, आप भी कुछ दाम बता देते हो, तो फिर जो सेटलमेंट होता है वो बीच में होता है। तो तीन सीटों के ऊपर कांग्रेस पार्टी लड़ेगी। अब Bharatiya Janata Party के पास कितनी सीटें हैं? तीन सीटें।
तीन।
तीन से चार हो गया तो Bharatiya Janata Party कहेगी हम जीत गए।
बिल्कुल।
और समाजवादी पार्टी पांच से कम हो गई तो लोग कहेंगे भाई हार गए। तो ये मुसीबत सब चली रही है कि यहां एंट्री हो जाती है मायावती की। मायावती कभी चुनाव नहीं लड़ती थी, तो ऐसी क्या परिस्थिति कि मायावती को चुनाव लड़ना पड़ रहा है? यही मेन सवाल है। और किसका नुकसान होगा? तो वो नुकसान इसलिए हो, किसका होगा वो मायावती के स्ट्रेटजी से समझ में आ जाएगा। मायावती इसलिए चुनाव लड़ रही है कि उनको लग रहा है कि ये अखिलेश यादव ने लोकसभा के चुनाव में मेरे वोट बैंक के अंदर सेंधमारी की है, ये अगर ज्यादा दिन तक चला तब तो हमारी पार्टी खत्म हो जाएगी, वो सारे हमारे वोटर्स जो हैं वो उधर चले जाएंगे। ये राहुल गांधी आकर के दलितों के बस्ती में खटाखट खटाखट बता गया और खटाखट खटाखट हमारे वोट को ही काट के चला गया। तो ये पॉकेट मारी जो है हमारे वोटों की, उसको बंद करना जरूरी। अब मायावती मजबूती से लड़ेगी तो क्या होगा? दलित वोटर्स उनके पक्के हैं। मायावती के अगर उम्मीदवार होंगे तो मायावती का वोट कहीं हिलेगा नहीं। और अगर उन्होंने बहुत ही स्ट्रेटजी के तहत मुस्लिम उम्मीदवारों को भी मजबूती से उतारा तो बहुत सारे मुस्लिम वोटर्स भी मायावती की तरफ जाएंगे। अब होगा क्या? होगा वही कि मायावती जीते नहीं, लेकिन अगर पंद्रह से बीस हजार वोट कहीं वो हर कंस्टिट्यूंसी में उठा के ले आई, तब नुकसान किसको होगा? ये जीत का दावा कांग्रेस पार्टी और अखिलेश यादव इस आधार पर कर रहे हैं कि चूंकि लोकसभा में वोट आया और लोकसभा में जो वोट आया है अगर उससे वो कम होता है, मायावती के वोटर्स वापस चले जाते हैं, तो दिक्कत किसको होने वाला है? कांग्रेस और अखिलेश यादव।
अखिलेश यादव को।
तो अब विषाद जो है धीरे धीरे वो बढ़ रहा है। अब देखना यह है कि यूपी में आम आदमी पार्टी उम्मीदवार उतारती है, नहीं उतारती है, क्या करती है, नहीं करती है, ये अलग अलग चीजें हैं। जैसे अभी चुनाव हो रहा है हरियाणा के अंदर, तो हरियाणा के अंदर चुनाव हो रहा है तो वहां पे वैसे तो इंडी गठबंधन इंडी गठबंधन करते हैं ये लोग, लेकिन आम आदमी पार्टी को कहा कि भाई हरियाणा में बाहर जाओ, नहीं हो इंडिया गठबंधन, वो है नहीं, हमारा हमारा रिश्ता खत्म। महाराष्ट्र में चुनाव होने वाले हैं, वहां अखिलेश यादव भी बोल रहे हैं कि हमें भी सीट दो, लेकिन कांग्रेस पार्टी उद्धव ठाकरे ये कह रहे कि नहीं नहीं नहीं, आप अलग लड़ो। तो ये इंडी गठबंधन नाम का कोई चिड़िया नहीं है कि भाई पूरे ऑल इंडिया लेवल पे कहीं जो है वो इन लोगों का गठबंधन है। ये सिर्फ और सिर्फ मोदी को गिराने के लिए ये काम करते हैं। तो इंडी गठबंधन को जो है ये टूटता बिखरता हुआ नजर आ रहा है। और यूपी में अगर भाई योगी जी ने कहा है दस दस सीटें आ गई तब तो खत्म ही हो जाएगा, मामला खत्म हो जाएगा। ये दिल्ली उल्ली के अंदर भी, भी सारे लोग जो है उनके जो है उनका पूरा जो मनोबल है वो टूट जाएगा विपक्षी पार्टियों का। लेकिन अगर अखिलेश यादव की सीटें कम हो गई, अगर योगी आदित्यनाथ दस में से सात सीट अगर जीतने में कामयाब हो गए तो भी वही इसका इंपैक्ट होगा जो दस सीटों पर। तो बहुत ही इंटरेस्टिंग चुनाव होने वाला है। ये उपचुनाव तीन तीन नेताओं के ईगो का चुनाव है, तीन नहीं चार अब तो हो गए। योगी आदित्यनाथ का स्टेक है कि उनको साबित करना है, अखिलेश यादव को यह साबित करना है कि लोकसभा के चुनाव कोई फ्लुक में हमने नहीं जीता, कांग्रेस पार्टी को यह साबित करना है कि हम यूपी में रिवाइव कर चुके हैं, अब वो कांग्रेस पार्टी पुरानी वाली नहीं रही, और मायावती को यह साबित करना है कि अभी भी उनके साथ उनका वोट बैंक बिल्कुल सुदृढ़ तरीके से खड़ा है।
जी सर, तमाम जानकारी साझा करने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया।
धन्यवाद।
तो उत्तर प्रदेश में उपचुनाव की तैयारियों में तमाम पार्टियां जुटी हैं। कांग्रेस को पहले अखिलेश यादव से लड़ना होगा और अखिलेश को योगी आदित्यनाथ से, लेकिन मायावती के आने से अखिलेश और कांग्रेस को बड़ा नुकसान हो सकता है, उनकी सीटें कम भी हो सकती हैं। सबसे बड़ा सवाल में आज के लिए इतना ही। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो फौरन कर लीजिए। हमारे वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा और हमारे वीडियो पर कमेंट भी जरूर कीजिएगा। फिलहाल के लिए इतना ही। देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए देखते रहिए capital TV. नमस्कार।